Hello friend, welcome to friends at the rate preparation. इस चैनल पर मैं लेके आता हूं आपके लिए एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं Kendriya Vidyalaya का हाफ ईयरली एग्जाम का क्वेश्चन पेपर। ये क्लास फिफ्थ का मैथ्स का क्वेश्चन पेपर है और ये जो क्वेश्चन पेपर है 2019-20 में आया था। पुराना पेपर है, पर आप कह रहे होगे सर अब तो हमारा काफ़ी कुछ चेंजेस आ गए हैं क्वेश्चन पेपर के फॉर्मेट के अंदर, तो इस वीडियो को देखने का हमें क्या फ़ायदा? फ़ायदा ये है कि सिलेबस सेम है, क्वेश्चन का फॉर्मेट भी ऑलमोस्ट सेम है, बस फ़र्क इतना है कि पहले जो 80 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर आया करता था अब ये 40 मार्क्स का हो गया है, बस इतना सा फर्क है। और इसके अलावा जो आप वेटेज है, आज भी वेटेज 80 मार्क्स का ही होता है, लेकिन यहाँ पे 40 मार्क्स का आपका रिटन एग्जाम हो जाता है और 20 मार्क्स का आपका एमडीपी का असाइनमेंट हो जाता है और इसके अलावा 20 मार्क्स का जो होता है आपका ऑरल टेस्ट हो जाता है। तो इस तरह से आपका ये 80 मार्क्स का पूरा वेटेज होता है। अब जैसे ये क्वेश्चन पेपर है, सिलेबस सेम है, क्वेश्चन भी सेम है, ठीक है, तो आप इसे प्रैक्टिस कर सकते हैं घर पे हाफ ईयरली एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए। तो जैसे आपको ये क्वेश्चन पेपर मिलेगा तो इसमें आपको अपना नेम, रोल नंबर, डेट, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको फिल करनी होगी। तो देखिए ये जो फॉर्मेट मैं आपको डिस्कस कर रहा हूँ ये Kendriya Vidyalaya दिल्ली रीजन के अंदर जितने भी Kendriya Vidyalaya उसके बारे में डिस्कशन कर रहा हूँ। लेकिन आज भी दिल्ली के बाहर जो बाकी केवी है कई जगह आज भी ये 80 मार्क्स का ही क्वेश्चन पेपर आता है। तो अगर आप दिल्ली के बाहर के स्टूडेंट हैं तो आपके लिए तो बढ़िया है कि 80 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर मैं आपको एक्सप्लेन करके बताऊंगा। अब ये जो क्वेश्चन पेपर है बेसिकली इसे फोर कॉम्पिटेंसी में से डिवाइड किया जाता है। तो फर्स्ट कॉम्पिटेंसी आपकी होती है नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन की, सेकंड कॉम्पिटेंसी होती है आपकी अंडरस्टैंडिंग बेस्ड क्वेश्चंस की, और थर्ड कॉम्पिटेंसी होती है आपकी एबिलिटी टू कंप्यूट की, और लास्ट में फोर्थ कॉम्पिटेंसी आपकी होती है प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी की। यानी कि फोर पार्ट में आपका ये क्वेश्चन पेपर डिवाइड किया जाता है। अगर आपका 80 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर आता है तो इसको ये 20-20 मार्क्स के ये सारा कंप्लीट पोर्शन आता है। लेकिन अब जबकि ये 40 मार्क्स का रिटन एग्जाम आपका होने वाला है तो हर एक कॉम्पिटेंसी की आपकी ये 10-10 मार्क्स की वेटेज रह जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से आपका ये क्वेश्चन पेपर आएगा, यानी कि हर एक के यहाँ 10-10 मार्क्स होंगे और टोटल जाकर के ये आपका 40 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर हो जाएगा। चलिए अब मैं सबसे पहले आपको ये जो नॉलेज बेस्ड क्वेश्चंस होंगे उसके बारे में पहले आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि किस टाइप के क्वेश्चंस होंगे और कैसे आप इसका आंसर कर सकते हो। तो जैसे आप ये देख सकते हो यहाँ आपको 10 क्वेश्चन देखने को मिलते हैं और हर एक क्वेश्चन के 1-1 मार्क्स है। तो जैसे ये फर्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है a line has dash end point. Line की बात करें तो लाइन के 2 एंड पॉइंट होते हैं, तो आप अपने आंसर में यहाँ 2 लिख सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन है आपके लिए the smallest natural number is. Natural number की बात करें तो नेचुरल नंबर 1 से स्टार्ट होता है, तो 1 आप अपने आंसर में यहाँ लिख सकते हैं। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है every number is a multiple of dash, ठीक है, जितने भी नंबर है सबके सब 1 के तो मल्टीपल होते ही होते हैं, तो ये आप मेंशन कर सकते हैं। उसके बाद फोर्थ में आपको पूछा जा रहा है a right angle is always equal to dash degree. Right angle की बात करें तो राइट एंगल की जो वैल्यू होती है वो 90 डिग्री होती है, तो 90 डिग्री ऐसे भी लिख सकते हैं आप, और बहुत जगह तो आपको ये डिग्री की जगह साइन आपको देखने को मिलेगा छोटा सा, तो ये साइन लगा सकते हैं।
उसके बाद फिफ्थ में आपको बोला जा रहा है the smallest whole number is. देखिए होल नंबर जो होते हैं वो जीरो से स्टार्ट होते हैं और जो नेचुरल नंबर होते हैं वो वन से स्टार्ट होते हैं। इस बात का आपको ध्यान रखना है कि होल नंबर जब भी लिखने के लिए या आपको भी पूछ लिया जाए आपसे स्मॉलेस्ट होल नंबर क्या है, जीरो है, और स्मॉलेस्ट नेचुरल नंबर क्या है तो वो वन होता है। अब उसके बाद सिक्स क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि smallest four digit number will be. देखिए स्मॉलेस्ट नंबर पूछा जा रहा है फोर डिजिट का होना चाहिए, तो मैं वन लिखने के बाद थ्री जीरो लगा देता हूं, यानी कि फोर डिजिट नंबर हो गया और सबसे स्मॉलेस्ट भी है, ठीक है। तो यानी कि वन थाउजेंड क्या होता है, सबसे स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर आपका हो जाएगा। उसके बाद सेवन क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है equivalent fraction of one by four will be. One by four का इक्विवेलेंट फ्रैक्शन आपको निकालने के लिए बोला जा रहा है, तो आप वन बाई फोर के अंदर सेम नंबर से ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई कर लीजिए। जैसे अगर मैं टू से ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरे पास रिजल्ट टू बाई एट आ जाएगा और ये क्या है, इसका इक्विवेलेंट फ्रैक्शन हो जाएगा। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट एक क्वेश्चन एट, एट्थ क्वेश्चन में आपको बोला जाए round, round off to the nearest hundred of 1689 will be. 1689 है, इसका नियरेस्ट हंड्रेड जो होगा वो 1700 होगा, ठीक है। तो ये आप अपने आंसर में लिख सकते हैं। देखिए 50 से या 51 से ज्यादा होगा तो नेक्स्ट वाले में मूव कर लेते हैं, अगर उससे कम है तो प्रीवियस वाले में मूव करते हैं। बस ये छोटी सी बात है, ये आपको ध्यान रखनी है। उसके बाद नाइन्थ में आपको बोला जा रहा है to proper fraction denominator is dash then numerator. देखिए प्रॉपर फ्रैक्शन की बात करें तो जो न्यूमिनेटर होता है, जैसे आप लोग जानते हैं कि फ्रैक्शन की बात करें तो ऊपर न्यूमिनेटर होता है, नीचे डिनोमिनेटर होता है। जब भी हम प्रॉपर फ्रैक्शन की बात करें तो जो न्यूमिनेटर होता है यानी ऊपर वाला नंबर जो होता है वो हमेशा स्मॉलर होता है एज कंपेयर टू डिनोमिनेटर, यानी नीचे वाले नंबर जो होगा वो जो नंबर होगा वो ग्रेटर होगा एज कंपेयर टू ऊपर वाला नंबर, ठीक है। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है कि डिनोमिनेटर is dash, तो डिनोमिनेटर क्या होगा, ग्रेटर होगा। किससे ग्रेटर होगा, तो डिनोमिनेटर न्यूमिनेटर से ग्रेटर होगा। न्यूमिनेटर के लिए मैंने एन यूज किया है और डिनोमिनेटर के लिए मैंने डी यूज किया है। जैसे आप यहां देख सकते हो ये जो डिनोमिनेटर है ये एन यानी कि न्यूमिनेटर से ग्रेटर है, ठीक है। और या फिर आप ऐसे भी बोल सकते हो कि न्यूमिनेटर जो होता है डिनोमिनेटर से स्मॉलर होता है, ठीक है। अच्छा, अब टेंथ में आपको बोला जा रहा है कि dash is a factor of every number. तो वन जो होता है वो सबका फैक्टर आप बोल सकते हैं कि वन एक ऐसा नंबर है जो सबका फैक्टर भी होता है और सबका मल्टीपल भी होता है, ठीक है। तो ये आप अपने आंसर में लिख सकते हैं। तो ये तो रही बात ये स्टार्टिंग की क्वेश्चंस की। उसके बाद नेक्स्ट जो है आपकी क्वेश्चन आपके पास यहाँ पे फाइव क्वेश्चन है, हर एक क्वेश्चन के टू टू मार्क्स है और इस तरह से ये टेन मार्क्स का कंप्लीट पोर्शन हो जाएगा। जैसे इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है जिसमें आपको बोला जा रहा है राइट टू मल्टीपल्स ऑफ नाइन के मल्टीपल्स लिखने हैं। तो नाइन का फर्स्ट मल्टीपल तो नाइन ही हो जाएगा और नाइन का सेकंड मल्टीपल क्या होगा, एटीन हो जाएगा। और अगर नेक्स्ट निकालना चाहते हो तो नाइन का थर्ड मल्टीपल आपके पास ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। इस तरह से आप बहुत सारे निकाल सकते हो। इसी तरह सेवनटीन का भी निकाल सकते हो कि सेवनटीन का फर्स्ट मल्टीपल निकाल लो, सेवनटीन का सेकंड मल्टीपल निकाल लो और इसी तरह सेवनटीन का थर्ड मल्टीपल भी आप निकाल सकते हो या जितने भी चाहो उतने भी आप नंबर्स निकाल सकते हो इन सबके मल्टीपल्स, ठीक है। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट है सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है write any two factor of 30 के फैक्टर लिखने हैं, तो 32 से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है, तो लिख सकते हो। 15 से डिवाइड होगा वो लिख सकते हो, 3 से डिवाइड भी हो जाएगा, तो ये सब क्या है, इसके फैक्टर्स है। इसी तरह 54 की बात करें तो 2 से डिवाइड हो जाएगा, 2 के अलावा 27 से डिवाइड हो जाएगा, इसके अलावा ये 3 से भी डिवाइड हो जाएगा, तो ये सब क्या है, इसके फैक्टर है। फैक्टर मीन्स होता है जिससे वो डिवाइड हो जाएगा नंबर, ठीक है। तो बहुत सारे और भी नंबर है, लेकिन यहाँ पे सिर्फ टू फैक्टर्स लिखने के लिए बोले जा रहे हैं, तो कोई भी दो फैक्टर आप यहाँ पे अपने आंसर में लिख सकते हो, ठीक है। अच्छा, उसके बाद थर्ड क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है कि find the area of rectangle having a length of 20 metre and breadth of 5 metre, ठीक है। लेंथ आपकी वैल्यू आपके पास 20 है और ब्रेथ की वैल्यू आपके पास 5 है। एरिया निकालने के लिए बोला जा रहा है, तो एरिया का फार्मूला आपके पास एल इंटू बी होता है और इसे सॉल्व कर सकते हो 20 मल्टीप्लाई बाय 5, यानी कि ये 100 आ गया। तो 100 किसमें लिखोगे आप, ये मीटर दे रखा है, तो 100 स्क्वायर मीटर आप अपने आंसर में लिख दोगे, ठीक है। तो इस तरह से आप इस क्वेश्चन को कंप्लीट कर सकते हो। नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर 4, और इसमें आपको बोला जा रहा है कि एंगल ड्रॉ करना है 120 डिग्री का। तो जब आप कंपास लेकर इसे ड्रॉ करोगे कुछ इस टाइप का ये एंगल क्रिएट होगा। मैं तो वैसे मैनुअली बना रहा हूं, पर आप क्या करेंगे, कंपास यूज करके प्रॉपरली से बनाएंगे। तो इस तरह से नीचे एक लाइन ड्रॉ करेंगे, मेजर करके 120 जहां पे भी मार्क आएगा मार्क लगाएंगे और इसे स्केल पेंसिल की हेल्प से अच्छे से साफ सुथरा सा बिल्कुल नीट एंड क्लीन आपको ये क्वेश्चन कंप्लीट करना है, एंगल ड्रॉ कर लेना है। अच्छा, इसके बाद नेक्स्ट है फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है कि इस वाले के अंदर you find the area of the following shape. अब इस शेप के अंदर जो एरिया है ये आपको कैलकुलेट करना है और यहाँ आपको बताया जा रहा है कि वन बॉक्स जो है वन स्क्वायर यूनिट है, तो नंबर ऑफ बॉक्स हम यहाँ काउंट कर लेंगे और काउंट करने के बाद जो भी एरिया होगा वो आप यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। इस तरह से फाइव क्वेश्चन है, ये फाइव के फाइव क्वेश्चन अगर आप करेक्ट कर लोगे तो आपका ये टेन मार्क्स यहाँ पे हो जाएगा। टेन मार्क्स की ये फाइव क्वेश्चन थे और टेन मार्क्स की ये टेन क्वेश्चन थे, तो कुल मिला के ट्वेंटी मार्क्स का मैंने आपको यहाँ कवर करवा दिया नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन के अंदर, ठीक है। तो नॉलेज बेस्ड का पहले तो देखो ट्वेंटी मार्क्स का आता था, लेकिन अब आपका कितना टेन मार्क्स का आएगा, तो यानी कि आप ये समझ सकते हैं कि टेन की जगह यहाँ फाइव क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ जो आपके पास फाइव है या टू या थ्री क्वेश्चन आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपका नॉलेज बेस्ड वाला जो पोर्शन है ये पूरा कंप्लीट हो गया। इसके बाद नेक्स्ट है आपका अंडरस्टैंडिंग बेस्ड पोर्शन, जिसे मैं आप यहाँ पे एक्सप्लेन करने आपको जा रहा हूँ। देखिए यहाँ पे जो क्वेश्चन है सबसे पहले आपको यहाँ इसके बारे में इंस्ट्रक्शन गिवन है कि कंप्लीट द पैटर्न। अब यहाँ पैटर्न दे रखा है, इस पैटर्न को आपको कंप्लीट करना है। पहले यहाँ पे देखो, यहाँ पे ना ये जो आपके पास मेंशन किया गया था थ्री साइड वाला डायग्राम था, फिर उसके बाद ये फोर साइड वाला डायग्राम आ गया, ठीक है, उसके बाद सिक्स है। तो आप यहाँ समझ गए होंगे कि सर यहाँ पे ना फाइव साइड वाले डायग्राम अगर हम ड्रॉ कर लेंगे तो हमारा आंसर कंप्लीट हो जाएगा। यानी कि बेसिकली यहाँ पे थ्री साइड वाला डायग्राम था, यहाँ फोर साइड वाला डायग्राम है, यहाँ फाइव साइड वाला डायग्राम है और उसके बाद सिक्स साइड वाला ये डायग्राम हो गया। यानी इस पैटर्न को आपने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया। अब देखो यहाँ पे नेक्स्ट क्या है कि आपको ये एरो बना हुआ है, ये टॉप साइड है, फिर ये टॉप के बाद ये, ये आप राइट साइड में देख सकते हैं। उसके बाद ये क्या होगा, बॉटम में चला जाएगा, यानी कि कुछ इस टाइप से ये डायग्राम आप बना सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्या होगा, ये लेफ्ट साइड में कुछ इस टाइप से ये डायग्राम इसका बन जाएगा, यानी कि ये जो पैटर्न है इस पैटर्न को हमें इसमें कंप्लीट करना है। तो फर्स्ट ये वाला है और सेकंड ये वाला है, और थर्ड में आपको बोला जा रहा है कि find the number of angle in the following shape. अब इस शेप में हमें नंबर ऑफ एंगल कितने वो काउंट करने हैं। तो ये सब मैं जो मार्क कर रहा हूँ ये सब के सब एंगल है। तो ये फर्स्ट हो गया, ये सेकंड हो गया, ये थर्ड हो गया, ये फोर्थ हो गया, ये फिफ्थ हो गया और ये सिक्स हो गया। यानी कि नंबर ऑफ एंगल की बात करें तो यहाँ पे कितने एंगल्स है, सिक्स एंगल्स हैं। तो ये आप अपने आंसर में लिख सकते हैं, ठीक है। अच्छा, उसके बाद फोर्थ में आपको बोला जा रहा है कि ये जो नंबर आपको दे रखा है इस नंबर के बारे में बोला जा रहा है कि two seven six five four three two one is completely divisible by dash. अब ये किससे डिवाइड होगा ये आपसे पूछा जा रहा है। देखिए मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि कोई भी नंबर हो वन से तो सबसे डिवाइड हो जाएगा। बाकी आप इसको फैक्टराइज कर लीजिए इस तरह से, और फैक्टराइज करने के बाद इसके बहुत सारे इसके फैक्टर्स आप निकाल सकते हैं, तो आप वो अपने आंसर में लिख सकते हैं। अच्छा, उसके बाद फिफ्थ क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है write the number name of this. अब ये जो नंबर आपको दे रखा है इसका नंबर नेम लिखना है। तो जैसे आप यहाँ देख सकते हो sixty three thousand five hundred one है, तो आप यहाँ पे इसको इस तरह से लिख सकते हैं कि सिक्सटी थ्री, ठीक है, इस तरह से आप लिख सिक्सटी थ्री थाउजेंड और उसके बाद जैसे ये फाइव हंड्रेड वन है तो आप यहाँ पे लिख देंगे फाइव हंड्रेड वन, ठीक है। तो यानी कि इस क्वेश्चन के अंदर जो नंबर आपको दे रखा है नंबर नेम आपको लिखना है, तो फाइव हंड्रेड वन लिखोगे और ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा। अच्छा, उसके बाद यहाँ सिक्स क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है कि फोर बाई नाइन है और इसके बाद ये डैश कर लीजिए, ऊपर ब्लैंक स्पेस है और डिवाइड बाई ट्वेंटी सेवन है, तो यहाँ आपको ना इसको कंप्लीट करना है। अच्छा देखो यहाँ पे ना, यहाँ पे इस, इस वाले नंबर को अगर मुझे निकालना है तो मैं यहाँ पे क्या कर लेता हूँ, इसे एक्स रख लेता हूँ, इसकी वैल्यू मुझे फाइंड आउट करनी है। तो मैं एक्स को निकालने के लिए क्या करूंगा, ये जो फोर बाई नाइन मेरे पास है जो उसके सेकंड साइड में, तो ट्वेंटी सेवन जो यहाँ डिवाइड में है उधर जाके ये मल्टीप्लाई में आ जाएगा। तो नाइन वन जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन। अब फोर को और थ्री को मल्टीप्लाई करोगे ट्वेल्व, तो आप, आपके पास आंसर क्या आ रहा है, एक्स की वैल्यू आपने क्या किया ट्वेल्व निकाल दिया। तो यहाँ पे ऊपर जो बॉक्स बना करके अब इसका नंबर की जगह यहाँ पे आप ट्वेल्व लिख सकते हैं, लेकिन ये सॉल्व करके प्रोसेस दिखाओगे तब जाकर के आपको पूरे मार्क्स मिल पाएंगे, ठीक है। अच्छा, अब इसके बाद नेक्स्ट है, जैसे ये सिक्स मार्क्स का कंप्लीट पोर्शन वन वन मार्क्स वाले आपने कंप्लीट कर लिए, तो उसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए एलसीएम निकालने के लिए बोला जा रहा है कि सिक्सटीन, ट्वेल्व एंड ट्वेंटी फोर का एलसीएम निकाल लीजिए। तो आप बहुत आसान सा काम है, आपको एलसीएम निकालना I hope अच्छे से आता भी होगा। तो आप यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं, एलसीएम निकाल सकते हैं। तो टू से स्टार्ट कर रहा हूँ, डिवाइड किया मैंने तो ये कुछ इस तरह से रिजल्ट आ गया। अगेन टू से करेंगे तो ये आपके पास ये फोर, थ्री और यहाँ पे सिक्स आ गया। ठीक से फिर से टू से हो सकता है ये, तो टू से करोगे तो ये टू, ये थ्री वैसे एज इट इज रह जाएगा और ये आपके पास थ्री आ गया। अब एक बार और टू से होगा, बाकी फर्दर थ्री से हो जाएगा आपके पास, तो ये वन हो जाएगा, ये थ्री और ये थ्री। अब ये यहाँ थ्री से करोगे तो ये वन और ये भी वन और ये भी वन हो जाएगा आपके पास। तो ये जो आया आपके पास जो रिजल्ट आया, इन सबको मल्टीप्लाई कर लीजिए, यानी कि ये two two multiply by four, four टू टू को टू और टू को मल्टीप्लाई करो फोर आ गया, फोर टू जा एट हो गया, एट टू जा आप कह सकते हो सिक्सटीन हो गया, और सिक्सटीन थ्री जा यहाँ पर आपके पास रिजल्ट आ जाएगा। जैसे यहाँ एलसीएम है तो आप एलसीएम में पूरा मल्टीप्लाई करके लिख सकते हैं कि सिक्सटीन थ्री जा, तो आपके पास फोर्टी एट आपके पास रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। तो ये आप अपने आंसर में इसका एलसीएम लिख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है सेकंड क्वेश्चन, जिसमें आपको बोला जा रहा है इनका सम निकालिए। तो यहाँ पे ये जो है नंबर ए और बी में, जैसे मैं फर्स्ट वाला आपको करके दिखाता हूँ, इन दोनों का एलसीएम निकाल लोगे सबसे पहले फोर का और सिक्स का, तो आपके पास जो भी रिजल्ट आएगा, जैसे टू से दोनों हो रहे हैं तो टू वन जा टू और ये टू टू जा फोर हो जाता है, टू थ्री जा आपके पास सिक्स, तो यहाँ पे आपके पास टू से करोगे तो आपके पास ये आ जाएगा। फिर उसका नेक्स्ट आपने क्या करना है कि भाई थ्री, थ्री से करोगे तो ये होगा, यानी कि टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व इसका एलसीएम आ गया। ट्वेल्व को फोर से डिवाइड करोगे थ्री आएगा, थ्रू थ्री और थ्री को मल्टीप्लाई कर लोगे, प्लस का साइन है तो प्लस का साइन एज इट इज रख लोगे। सिक्स के टेबल से डिवाइड करोगे तो आपके पास टू आएगा, टू मल्टीप्लाई बाई फाइव करोगे, फाइव ऊपर है इसलिए, ठीक है। अच्छा, अब इसको सॉल्व करोगे तो आपके पास यहाँ पे सिक्स ये नाइन आ जाएगा और इधर आपके पास ये टेन आ जाएगा, ठीक है। तो ये और नीचे डिवाइड में, यानी कि आप ये कह सकते हो नाइनटीन बाई ट्वेल्व आपके पास आंसर आ गया। फर्स्ट वाले ए पार्ट का मैंने सॉल्व करा है। इसी तरह से आप बी पार्ट का खुद से सॉल्व कर लीजिए, एलसीएम इसका फोर्टीन आ जाएगा और बाकी इसे इस तरह से जैसे मैंने यहाँ पे किया वैसे आप करेंगे तो इसका आंसर आपके पास आ जाएगा। अच्छा, अब मूव करते हैं थर्ड क्वेश्चन की तरफ, जिसमें आपको बोला जा रहा है draw a shape which has four symmetrical lines. तो कोई भी शेप ड्रॉ कर लीजिए जिसमें फोर सिमेट्रिकल लाइंस आपको देखने को मिल जाएगी। तो जैसे कुछ भी आप बना सकते हो, जैसे ये मैंने बना लिया, इस तरह से फोर डायग्राम बन के फोर सिमेट्रिकल लाइन दिख रही है। और भी बहुत सारे अलग अलग तरह के आप डायग्राम बना लीजिए जिसके अंदर आपको बेसिकली फोर सिमेट्रिकल लाइन आपको इसके अंदर डिस्प्ले करना है। डॉटेड लाइन में सिमेट्री लाइन आप दिखा सकते हैं, ठीक है। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्थ। फोर्थ में आपको बोला जा रहा है write the English word on one by two half turn. जैसे आपको ये ये जो दिया है इसका one by two half turn इसका करना है, तो हाफ टर्न करोगे तो एज इट इज यही देखने को मिल जाएगा, यानी कि जैसे ये लिखा हुआ है एज इट इज यही रहेगा, एस का ऐसे हो जाएगा, डब्ल्यू जो है डब्ल्यू है ये आपका वन में कन्वर्ट हो जाएगा, आई आई रहेगा, ये जो एम है ये डब्ल्यू बन जाएगा और एस एस रह जाएगा। इसी तरह से जूम का भी आप कर सकते हैं। अच्छा, फर्दर आपको बोला जा रहा है फिफ्थ क्वेश्चन के अंदर कि ड्रॉ सिमेट्रिकल लाइन। अब यह सिमेट्रिकल लाइन अगर बटरफ्लाई में ड्रॉ करेंगे कुछ इस टाइप से आ जाएगा, तो ये लेफ्ट वाला पोर्शन हो गया और ये आपका राइट वाला पोर्शन होगा और दोनों सिमिलर लगेगा। ये बॉक्स दे रखा होगा तो इस बॉक्स के अंदर आप इसको पूरा अच्छे से दोबारा ड्रॉ करेंगे और ये जो बीच में डॉटेड लाइन दिखा देंगे जो कि आपका ये सिमेट्री लाइन हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप इस फिफ्थ क्वेश्चन को भी कर सकते हैं। तो ये सिक्स मार्क्स का पोर्शन तो ये पूरा था और ये आपके पास यहाँ पे टेन मार्क्स का था। सिक्सटीन मार्क्स का क्वेश्चन यहाँ पूरा कंप्लीट करा दिया मैंने आपको, और बाकी फोर मार्क्स का यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन है, ठीक है, जिसमें आपको बोला जा रहा है write two example of each. जैसे प्रॉपर फ्रैक्शन का एग्जाम्पल लिखना है तो कुछ भी अलग लिख सकते हैं, ऊपर वाला नंबर बस छोटा होना चाहिए, ठीक है। तो ये प्रॉपर फ्रैक्शन का एग्जाम्पल हो गया, ठीक है। या कुछ और भी लिखना चाहिए, जैसे फोर बाय नाइन मैंने लिखा है तो आप फोर्टीन बाई थर्टीन लिख लीजिए। बस ध्यान ये आ, नहीं ये नहीं हो पाएगा, ऊपर नंबर छोटा होना चाहिए, तो मैं फाइव बाई सेवन कर लेता हूँ, ठीक है। इसी तरह से इम्प्रॉपर का करना है, फिर मिक्स फ्रैक्शन का करना है और लाइक फ्रैक्शन का भी करना है, ठीक है। तो ये चारों के चारों के आपको दोनों के सबके दो दो एग्जाम्पल आपको देने हैं, जब जाकर के आपको टू मार्क्स मिल जाएगा, ठीक है। तो अभी ऐसा करते हैं कि इस वीडियो में हम लोग यहीं तक करते हैं, यानी कि और नॉलेज बेस्ड क्वेश्चंस मैंने आपको करवा दिए, अंडरस्टैंडिंग बेस्ड क्वेश्चन मैंने आपको पूरा सॉल्व करके बता दिया। अब जो हम जो नेक्स्ट पार्ट में, सेकंड पार्ट में इस वीडियो को जरूर देखना इस वीडियो का, जिसके अंदर मैंने ये एबिलिटी टू कंप्यूट के जो क्वेश्चंस हैं यहां से मैंने इस क्वेश्चंस को स्टार्ट करवाया हुआ है, ठीक है। तो ये बाकी जो रिमेनिंग क्वेश्चन है आप इसके सेकंड पार्ट में देख सकते हैं। हाफ ईयरली एग्जाम से रिलेटेड मैंने एक प्लेलिस्ट क्रिएट कर रखे रखा हुआ है, जिसके अंदर आपको हाफ ईयरली एग्जाम से रिलेटेड सारी वीडियो एक जगह मिल जाएगा। तो चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर के आप जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। तो अभी आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके भी बता सकते हैं। बाकी वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि ऐसी और वीडियो मैं आपके लिए चैनल पे अपलोड कर सकूं, ठीक है। Channel friends at the rate preparation को Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करिए ताकि ऐसी और वीडियो मैं आपके लिए जब भी चैनल पे लाऊं तो आपके पास नोटिफिकेशन आ सके। इस चैनल के अलावा मेरा एक और चैनल है जो कि मेरे नाम से ही है, मिस्टर Krishna Shah, इसे भी Subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं यहाँ वीडियो अपलोड करूं तो इसकी नोटिफिकेशन भी आप रिसीव कर सके। कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहते हो तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, मेरी आईडी है at the rate mister Krishna Shah, जहां आप मैसेज करके चैट पर अपने डाउट मुझसे पूछ सकते हैं। तो आपके मैसेज का मुझे इंतजार रहेगा, जरूर मुझे मैसेज करना, ठीक है। तो thanks for watching, bye bye.